रचना जी, Varanasi आई, बाबा का दर्शन किया, क्या आज बाबा से प्रार्थना किया आपने?
जी, बाबा का आशीर्वाद हमेशा बना रहा है और प्रार्थना किया कि हमेशा सब पे ऐसे ही बना रहे ताकि सब लोग लाइफ में तरक्की करें, सब लोग आगे बढ़ें। और यहाँ मुझे आना ही था क्योंकि मैं यहीं से पढ़ाई लिखाई की हूँ, ग्रेजुएशन भी मैंने यहाँ से कंप्लीट किया, BHU से NCC भी किया है, तो कहीं ना कहीं इस जगह से मैं बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हूँ। तो अभी सब जीतने के बाद मैं पहली बार आई हूँ तो दर्शन करना प्रायोरिटी थी मेरी।
रचना जी, बात कीजिए, पहले आई थी कैसा था काशी, अब जब प्रधानमंत्री यहाँ के सांसद भी हैं और पहले और अब में कितना अंतर है?
जी। जी। जी, काफ़ी कुछ चेंज हुआ है, सफाई वगैरह हुई है, थोड़ी सफाई दिख रही है, क्लियरिटी दिख रही है जगहों में, तो ये चेंजेस मुझे दिखे हैं।
एक गांव से निकल के आज इतनी बड़ी फेमस बन चुकी हैं, उसके पीछे का राज?
जी। जी, आपके अंदर जज़्बा होना चाहिए, साहस होना चाहिए और आपके अंदर एक कुछ करने का सपना होना चाहिए और कुछ नहीं चाहिए होता है। गाँव शहर मैटर नहीं करता, आप कुछ करना चाहते हैं बस इतना मैटर करता है। तो मुझे कुछ करना था, मैंने पता किया, मैंने मेहनत की और लोगों ने सपोर्ट किया, साथ दिया और आशीर्वाद सबका।
फैमिली सपोर्ट मिला शुरू से?
अब इस फील्ड के लिए तो जैसा कि आपने कहा कि जिस जगह से हम लोग हैं तो सपोर्ट कम मिलता है इस चीज़ में, बट फिर भी मैं एक ये होता है कि आप मेहनत कर रहे हैं, अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो एक टाइम पे फैमिली को भी यकीन हो जाता है तो सपोर्ट करने लगती है।
और क्या मैसेज देना चाहेंगे अपने जैसे और लड़कियों को जो आज अभी भी अपनी मन ऐसी भावना को अपने मन में दबा के रखी है फैमिली की वजह से?
जी, जी। मैं ये बोलना चाहूँगी कि पता है जगह मैटर नहीं करता है कि आप कौन से जगह से हैं, तो सबको मैं ये कहना चाहूँगी कि सबके अंदर ड्रीम होना चाहिए, अगर उनको कुछ करना है तो उनको आगे बढ़ना पड़ेगा। क्योंकि हम जिस जगह से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि आप वेट कर रहे होते हैं कि आपको आके कोई बोले कि आप ये कर लो, तो वेट नहीं करना है। अगर आपको कुछ करना है तो खुद ही बढ़ना होगा और खुद करना होगा, ताकि सामने वाले को आप यकीन दिला सकें। और आप अगर खुद अच्छा बनेंगे तो आपको देख के हज़ार लोग अच्छे बनेंगे। तो जगह मैटर नहीं करता है, इच्छा मैटर करती है।
मीटू पे कुछ कहेंगे? मीटू मुद्दे पे कुछ कहेंगे?
मी टू मुद्दा तो वैसे देखा जाए तो ये ना कुछ नया है और ना ये पुराना है, ये पता नहीं सदियों से चलता आ रहा है। अब अचानक इस बात पे बात छिड़ गई है तो ये नया लगने लगा है, वैसे ये नया कुछ नहीं है। अब कुछ लोग सामने आके बोलने लग गए हैं तो नया हो गया है, अदरवाइज़ प्रॉब्लम शुरू से चलती आ रही है। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि प्रॉब्लम जो है वो एक साइड है, बट लड़कियों को स्ट्रांग होना पड़ेगा। उन खुद के लिए वो एक्शन लें और खुद के लिए वो फिजिकली मेंटली हर तरीके से वो अपने आप को तैयार रखें कि किसी भी तरीके की परेशानी आए लाइफ में तो वो झेल सके, उसे फेस कर सके। और बाकी स्पेशली बॉयज़ मेल पर्सन लोग को मैं ये कहना चाहूँगी कि अपनी थिंकिंग में थोड़ा चेंज लाएं, क्योंकि सोसाइटी चेंज हो रही है, लोग चेंज हो रहे हैं, तो उन्हें जी।
रचना जी, बात की जाए, मतदान का समय आ रहा है, आप अपील कैसे कहेंगी लोगों से, अपील
जी।
वोटिंग के लिए?
वोटिंग के लिए? हाँ जी, बिल्कुल। मैं कहूँगी कि सब लोग जाएँ, वोट दें, सब लोग मतलब अपना वोट एक तरीके से अपना राय है कि आप किसको जिताना चाहते हैं, आप किस नेता को चुनना चाहते हैं, तो सब लोग आगे बढ़ें और वोट करें ताकि हम एक बेहतर नेता को चुन सकें और ताकि हमारे समाज का ही नहीं देश का भी विकास हो।
एक छोटा सा सवाल, राजनीति इतनी बढ़ चुकी है और महिलाओं को लेकर इतने भद्र अपशब्दों का प्रयोग राजनेता कर रहे हैं, इस पे क्या बोलना है?
जी जी। ये तो ये पर्सनल हो गया कि आप क्या हैं और आप क्यों गलत बोल रहे हैं किसी को। इसमें पब्लिकली कुछ नहीं है कि बुलवाया जा रहा है या फिर ऐसा कुछ, वो बोल रहे हैं उनको नहीं बोलना चाहिए। किसी को भी गलत बोलने का हक किसी को भी नहीं है। आप गलतियां हो रही हैं फिर कुछ भी हो रहा है तो उन्हें मिलके समझें, उसको समझाएं और उसे सही करें। गलत बोलना कोई काबिलियत नहीं है। Thank you.
दोनों लोग एक साथ हो जाओ, दोनों लोग एक साथ हो जाओ।
अच्छा मैम, आपको लेट हो रहा है ना?
हाँ। अरे गुड़िया में चलते हैं।